तो आखिर हेरा फेरी 3 की कास्ट में कौन कौन से आक्टर से शामिल हेरा फेरी 3 कास्ट में अभिशे एक बच्चन को शामिल करने का फैसला क्यों लिया गया है और क्या अभिशे एक बच्चन की एंट्री से होगा कहानी में एक नया ट्विस्ट हलो एविवान और फेल्कम टू यो फेवरिट चानल बॉलिग्राज स्टूडियोज और मैं हूँ आपके साथ अनिश्कतियागी दोस्तो हेरा फेरी एक हिंदी लांगविच कामेरी ड्रामा फिर्म फ्रेंचाइज है जो बॉलिवुड की सबसे सफल कामेरी फिल्मों में से एक मानी जाती है अब दोस्तो वैसे तो इस फिर्म की पहचान परिश्राव और अक्षर कुमार और शनील शेटी से है क्योंकि इन तीनों ने बाबुरा और राजा और शाम के करदार को इतनी बखु भी से निबाया है कि इन करदारोंने लोगों के दिलों में पॉमेनेटली जगा बना ली है लेकिन दोस्तों खबर ये आ रही है कि हेरा फेरी 3 में दो और आक्टर्स को कास्ट किया जाएगा चुकि बॉलिवुड में पहले से ही काफी जादा पॉपिलर है तो दोस्तों उन में से एक जान अबराहम के हेरा फेरी 3 में होने के बारे में हम आपको बता चुके हैं पर दोस्तों आज जान लेते हैं कि कौन दूसरा आक्टर होगा जो इस फर्म फ्रेंचाइस की लास्ट इंस्टॉल्मेंट में हमें देखने को मिलेगा दोस्तों बता दू कि हेरा फेरी 3 में अभिशेक बच्चन की हुई है सर्प्राइजिंग एंट्री जी हां दोस्तों कहा जा रहा है कि अभिशेक बच्चन इस फर्म में कास्ट किया जाने की वज़ा है मूवी के डिरेक्टर में बदलाव हेरा फेरी को प्रिया दर्शन ने डिरेक्ट किया था अपर इस बार दोस्तों प्रिया दर्शन के साथ ही इंदर कुमार भी इस फिर्म को डिरेक्ट करेंगे अब दोस्तों इंदर कुमार का मानना है कि फिर्म में दो और आक्टस को इंक्लिट करके इसे मल्टी स्टार कास्ट फिर्म बना कर इसकी कहानी को नई तरह से रचा जाएगा हाला कि बाबुरा और राजु और शाम का किरदार तो सेम ही रहेगा और उन्हें बदला नहीं जाएगा लेकिन दोस्तों जॉन और अभी शेक बच्चन की एंट्री से नई किरदार जरूर देखने को मिलेंगे अब 2018 में रखी गई एक प्रेस कांफरेंस में अभी शेक बच्चन भी परिश्रावर सनील शेटी और जॉन अबराहम के साथ हेरा फेरी 3 के प्रमोशन करते हुए नज़र आये थे और दोस्तों कभी यहां बात भी कही गई थी कि अभी शेक बच्चन भी इस फिर्म फ्रेंचाइस के लास्ट इंस्टाल्मेंट में एक किरदार के रूप में नज़र आएंगे जब लोगों ने इस बात पर सवाल किया कि प्रमोशन के वक्त अभी शेक बच्चन क्यों है शामिल तब उन आक्टस ने कहा कि अभी शेक बच्चन भी हेरा फेरी 3 में देखने को मिलेंगे और इसी वज़ा से वो भी अभी प्रमोशन के लिए तयार है तो दोस्तो जाहिर से बात है कि हेरा फेरी 3 में ज़ौन और अभी शेक बच्चन के होने से कहानी में अलग तड़का तो लगेगा ही साती बाबुरा और शाम और राजु की तिगडी ने तो पहले ही बहुत दूम मचा रखी है पर दोस्तो ये देखना काफ इंटरस्टिंग होने वाला है कि जौन और अभीशेक के किरदार किस तरह इस वर्में नजर आते हैं और ये सारे आक्टस मलकर हेरा फेरी 3 में कितना धमाका करते हैं तो दोस्तो ऐसी ही और बॉलिवुट की न्यूज और अब्डेट जाने के लिए देखते रहे बॉलिगराज हमारी आज की राइटर है मदोरिमा